Hello everyone, my name is Manish. मैं इस वीडियो पर बात करने वाला हूं MP board अर्धवार्षिक परीक्षा 2022-23 कक्षा 12वीं विषय बही खाता यानी कि अकाउंट के बारे में इस वीडियो पर बात करने वाला हूं। तो स्टूडेंट वीडियो को लाइक, शेयर और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन पर, तो जाकर वहां से इस पीडीएफ को डाउनलोड कर ले। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वस्तुनिष्ठ प्रश्न, सही विकल्प चुनकर लिखिए। साझेदारी संलेख तैयार किया जाता है, अनिवार्य है, ऐच्छिक है, अनिवार्य है, अनावश्यक है, इसको आपको बताना है। छह बहुविकल्पीय प्रश्न दिया गया। कौन सा मद चालू संपत्ति है, देनदार, स्टॉक, अदत्त व्यय, पूर्वदत्त व्यय, वसूली खाता है, व्यक्तिगत खाता, नाम मात्र का खाता, लाभानी खाता, साझेदार का खाता। इस तरह से आपका पेपर रहने वाला है। चौथा है, साझेदारी संलेख के अभाव में ब्याज दिया जाता है छः प्रतिशत वार्षिक। ऋण पत्रधारी कंपनी के होते हैं स्वामी, लेनदार, देनदार, कर्मचारी। इसका उत्तर आपको अगले भाग पर बताया जाएगा। सौ प्रतिशत आपका असली पेपर है। और औसत लाभ द्वारा ख्याति की गणना में पूर्व वर्ष की हानियों को जोड़ते हैं, घटाते हैं, दो बार घटाते हैं, कोई नहीं। तो इस तरह से आपको छः बहुविकल्पीय प्रश्न दिया गया। ख्याति एक डैश संपत्ति है तो अमूर्त संपत्ति है। पुनः मूल्यांकन खाता डैश का खाता है। स्थायी पूंजी खाते में डैश खाते भी बनाते हैं। तो और इसके साथ आपको क्वेश्चन बैंक को भी तैयार कर लेना है। उनमें से जो क्वेश्चन आपको लगता है कि महत्वपूर्ण है तो उन क्वेश्चन को भी आपको अच्छे से देख लेना है, क्योंकि वार्षिक परीक्षा की तैयारी के लिए हम लोग अर्धवार्षिक पेपर की तैयारी कर रहे हैं। साझेदारी का जन्म डैश से होता है। दीर्घकालीन संपत्तियों का क्रय विक्रय डैश किया है। फर्म फर्नीचर को चिट्ठा में संपत्ति पक्ष में डैश शीर्षक के अंतर्गत लिखा जाता है। आपको सात खाली स्थान दिया रहेगा। उसके बाद सही जोड़ी यहाँ पर दिया गया छः अंकों का वसूली खाता है। क्षतिपूर्ति त्यागी साझेदार फर्म के समापन पर खोला जाता है। इस तरह से आपको छह सही जोड़ी वाले प्रश्न दिया गया है। उसके बाद आपका सत्य असत्य है। तो इस तरह से यहाँ पर छह प्रश्न। अंश प्रीमियम एक पूंजीगत लाभ है। ख्याति एक बिक्री योग्य संपत्ति है। कंपनी में अंशधारियों का दायित्व सीमित होता है। इस तरह से आपको यहाँ पर छह प्रश्न है। फिर आपके सात एक वाक्य वाले प्रश्न दिया गया है, तो ये सारे प्रश्न आप लोग अच्छे से देख ले। अगले भाग पर आपको उत्तर लेकर आऊँगा तो उसमें आप लोग पूरा उत्तर को देख सकेंगे और उसका पीडीएफ भी आप लोग टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड करेंगे, लिंक डिस्क्रिप्शन पर आपको मिलेगा। ख्याति से क्या आशय है, वसूली खाते की प्रकृति को समझाइए। सातवां प्रश्न, फर्म से साझेदार की निवृत्ति का क्या आशय है, साझेदारी का समापन किसे कहते हैं, पूर्वाधिकारी अंशों की दो विशेषताएं बताइए अथवा पर दिया गया है। कंपनी शब्द से क्या आशय है, कंपनी की विशेषता बताइए। अंश प्रीमियम से क्या आशय है, समता अंश की विशेषताएं लिखिए। दीर्घकालीन ऋण से आप क्या समझते हैं, लेखांकन अनुपात के दो लाभ लिखिए। साझेदारी समापन के दो कारण लिखिए। साझेदारी साधारण अंशों के लक्षण लिखिए। शुद्ध लाभ अनुपात का क्या महत्व है। इस तरह से आपको क्वेश्चन दिया गया है। सबसे ज़्यादा इसमें आपको थ्योरी प्रश्नों को आपको ध्यान में रखना है, साथ में आपके दो चार न्यूमेरिकल क्वेश्चन भी आपको प्रैक्टिस कर लेना है। इस तरह से आपको दिया जाएगा। जनरल प्रविष्टि करना है, ए और बी दो अनुपात एक के अनुपात में साझेदार है, उन्होंने सी को एक बटे चार हिस्से हेतु प्रवेश देने का निश्चय किया। सभी साझेदार ए और बी का अनुपात पूर्व पूर्वानुसार ही रखना चाहते हैं। इस तरह से आपको पूरा प्रश्न पहले अच्छे से पढ़ लेना है तो वो आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। अंश और स्टॉक में आपको अंतर बताना है। लाभ हानि अनुपात किसे कहते हैं, अथवा पर त्याग अनुपात एवं लाभ प्राप्ति अनुपात में अंतर लिखिए। फिर से आपका एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन दिया है, काजल एवं कामनी एक फर्म के तीन अनुपात दो के अनुपात में लाभ एवं हानि के विभाजन के साझेदार है। वे राहुल को एक बटे चार भाग के लिए साझेदार बनाते हैं और लाभ में से कम से कम पचास हजार रुपये देने की गारंटी देते हैं। इकतीस मार्च 2015 को फर्म का लाभ एक लाख साठ हजार रुपये हुआ। इसके लिए लाभ हानि नियोजन खाता बनाई, मोस्ट आईएमपी प्रश्न है। उसके बाद लेखांकन प्रमाप के अनुसार नए साझेदार के प्रवेश पर ख्याति के संबंध में क्या प्रावधान है, साझेदारी की प्रमुख विशेषताएं लिखें। अंशों के निर्गमन पर जनरल प्रविष्टियां कीजिए। ऋण पत्रों का निर्गमन करने का उद्देश्य आपको बताना है। रोकड़ की गणना करना है, यहाँ पर आपको दिया इकतीस तीन दो हज़ार सत्रह से इकतीस तीन दो हज़ार अट्ठारह तक आंकड़ा आपको दिया। लाभ हानि खाता, देनदार, अदत्त किराया, पूर्वदत्त बीमा, लेनदार और ख्याति आपको दिया गया है।
फिर आपका बाईसवां प्रश्न आ जाता है, फर्म में नए व्यक्ति को साझेदार क्यों बनाया जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण ये प्रश्न है, तो इसको आपको कर लेना है। फिर आपका एक और न्यूमेरिकल आया है, लाभालाभ नियोजन खाता यहाँ पर तैयार करना है। ऋण पत्र के चार प्रकारों का वर्णन कीजिए। ऋण पत्र एवं अंश के बीच में अंतर करना, ये सभी जीरो के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। साथ में आप जिससे तैयारी कर रहे हो उनसे भी आपको तैयारी करते रहना है, सारा चीज़ किसी चीज़ पर निर्भर नहीं होना है। Thank you so much.